बजेट में आत्मन निर्भरता का विजन भी है और हर नागरिक, हर वर्ग का समावेश भी है हम इस बजेट में जिन सिध्धान्तों को लेकर चले हैं वो हैं ग्रोथ के लिए नए अवसरों, नई संभावनाओं का विस्तार करना युवाओं के लिए नए अवसरों का निर्माण करना, मानव संभावन को एक नया आयाम देना इंफास्ट्रक्चर निर्माण के लिए नए ने छेत्रों को विख्षित करना, आधुनिक ताकी तरफ आगे बरना, नए सुधार लाना साथियों नियमों और प्रक्रियाओं का सरल बना कर आम लोगों के जीवन में इज अब लिविंग को बढ़ाने पर इस बजेट में जोर दिया गया है ये बजेट, इंडिविजियल्स, इन्वेस्टर्स, इंडिस्ट्री और साथ ही इन्फास्रेक्टर सेक्टर में बहुत सकारात्मक बढ़लाव लाएगा मैं इसके लिए देश की वित्तमंत्री निर्बलाजी को और उनके साथी मंत्री अनुराग जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों ऐसे बजेट देखने को कमी मिलते हैं जिस्ट में शुरू के एक दो घंटों में ही इतने सकारात्मक रिस्पॉंस आएगा कोरोना के चलते कई एक्सपर्स यह मानकर चल रहे थे सरकार आम नागरिकों पर बोज बढ़ाएगी लेकिन फिस्कल सस्टेनेबिलिटी के प्रती अपने दाईतों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने बजेट साइज बढ़ाने पर जोर दिया हमारी सरकार ने निरंतर प्रयास किया है कि बजेट ट्रांस्परेंट होना चाहिए मुझे खुशी है कि आज अनेक विद्वानों ने इस बजेट की ट्रांस्परेंसी की सरहरा की है साथियों भारत करोना की लड़ाई में रियक्टिव होने के स्थान पर हमेशा ही प्रोयक्टिव रहा है चाहे वो करोना के काल में किये गए रिफॉर्म्स हो या फिर आत्म निर्भर भारत का संकल्प इसी प्रोयक्टिव नेश को बढ़ाते हुए आज के बजेट में भी रियक्टिव का नामों निशान नहीं है साथ ही हम एक्टिव पर स्टेटेस्कों पर भी अटके नहीं है और हमने इस बजेट में भी प्रोएक्टिव बजेट देखर के देश के सामने प्रोएक्टिव होने का संदेश दिया है। विशेश रुप से जोर दिया गया है। इसी तरह ये बजेट जिस तरह से हेल्ट केर पर केंद्रीद हैं वो भी अभुद्पुर्व हैं। ये बजेट देश के हर शेत्र में विकास यानि और राउंड डेवलप्मेंट की बात करता रहता है। खास तोर पर मुझे खुशी है कि इस बजेट में डक्षिन के हमारे राज्य, पुर्वोत्तर के हमारे राज्य और नुत्तर में ले लदाग जैसे ख्षेत्रों में विकास पर विशेश ध्यान दिया है। यह बजेट भारत के कोस्टन स्टेट्स जैसे तमिल नाडु, केरल, पस्चे मंगाल, इस इनको एक बिजनेस पावर हाउस बनाने की दिशा में एक बड़ा कदम अठ है। नौर्ट इस के राज्य जैसे असम के अन एक्स्प्लोर्ड पोटेंशल को टैप करने में बजेट बहुत बड़ी मदद करेगा। इस बजेट में जिस तरह से रिसर्ट और इनोवेशन एको सिस्टिम पर बल दी गया है। जो प्रावधान किये गए हैं, उनसे हमारे युवाओं को ताकत मिलेगी, भारत उजवल भविश के लिए बहुत ठोस कदम रखेगा। साथियों, देश के सामान्य मानवी का महिलाओं का जीवन आसान बनाने के लिए, उनके स्वास्त, स्वच्चता, पोर्षण, शुद्ध जल और अवसरों की समानता इस पर इस बजेट में विशेश बल दिया गया है। बजेट में, इन्फा सेक्टर पर खर्चवें, अबुत पुर्व वृद्धी के साथ साथ कई व्यवस्तागत सुधार किये गए हैं, जिसका बहुत बड़ा फाइदा देश में ग्रोथ और जॉप क्रियेशन, रोजगार के लिए बहुत लाब होगा। देश में एग्रिकल्चर सेक्टर को मजबूती देने के लिए, किसानों की आइब बढ़ाने के लिए इस बजेट में बहुत जोर दिया गया है, कई प्रावधान किये गए हैं, एग्रिकल्चर सेक्टर में किसानों को और आसानी से और ज्यादा रण मिल सकेगा। देश की मंडियों को यानि एपीमसी को और मजबूत करने के लिए, ससक्त करने के लिए एग्रिकल्चर इंफार्सेक्टर फंड से मदद का प्रावधान किया गया है। ये सब देन नहीं ये दिखाते हैं कि इस बजट के दिल में गाव है, हमारे किसान है। MSME सेक्टर को गती देने के लिए, रोजगार के अउसर बढ़ाने के लिए, इस बार MSME सेक्टर का बजट भी पिछले साल की तुलना में दो गुना से जादा कर दिया गया है। साथियों, ये बजट आत्म दिर्भरता के उस रास्ते को लेकर आगे बढ़ा हैं, जिसमें देश के हर नागरी की प्रगती शामील है। ये बजट इस दशक की शुरुवात की एक मजबूत नीव रखने वाला बजट है। सभी देश्वास्यों को आत्म दिर्भर भारत के इस महत्वपों बजट के लिए मैं बहुत-बहुत सुबकामनाई देता हूं। फिर से एक बार वित्नमंत्री जी और उनकी टीम को बहुत-बहुत अभिनदन करता हूं, धन्यवात करता हूं। झाल झाल झाल